हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani green energy की, और आज इसके अंदर अगर देखें तो नौ सौ सत्रह रुपये के ऊपर इसने क्लोजिंग दी, सात रुपये की इसके अंदर थोड़ी सी गिरावट रही। और सबसे पहले इसके टेक्निकल चार्ट के ऊपर भी हम देखेंगे, यहाँ पर अगर देखें तो अभी इसका जो बोलिंजर बैंड है उसी उसका जो बीच का सिरा है ये भी जैसे कि अदानी टोटल गैस हुआ वैसे ही ये भी अगर देखें तो उसी के आसपास अभी खड़ा है और वहाँ पर अभी ये सपोर्ट ले रहा है। और अभी इसका जो बीच का सिरा है, बीच की लाइन है वो नौ सौ चौदह रुपये है। और ऊपर का अपर प्राइस बैंड अगर देखें तो हज़ार रुपये के करीब, नीचे का अगर देखें तो आठ सौ तीस रुपये। तो यही जो है एक मोटा मोटा अगर देखें तो आने वाले वीक में थोड़ा सा लंबा दो चार दिन अगर आप देखें तो ये एक सपोर्ट और रजिस्टेंट हो सकता है। और इसका अगर नौ दिन और इक्कीस दिनों का जो मूविंग एवरेज है अभी प्राइस उसके भी बीच में खड़ा है। और कल ही मैंने इसके अंदर भी बोला था, और जो कि मुझे पॉसिबिलिटी लग रही थी, ज़्यादा पॉसिबिलिटी कि इसके अंदर भी अगर देखें तो कल के दिन मतलब कि आज के दिन जो है कंसोलिडेशन रह सकता है, आज बिल्कुल वही हुआ। और यहाँ पर अगर देखें तो इसके भी एक रिजल्ट जो है वो तारीख आ चुकी है और इसकी जो रिजल्ट डेट है वो एक मई मतलब कि सोमवार को इसके रिजल्ट आएंगे, तो वो आप ये तारीख जो है नोट करके रख सकते हैं। और हो सकता है कि ये क्योंकि ग्रीन, ग्रीन एनर्जी के ऊपर है और सोलर पैनल के ऊपर काफ़ी ये बिजली उत्पन्न करते हैं, तो इसके रिजल्ट जो है अच्छे आ सकते हैं, ऐसी पॉसिबिलिटी है। हालांकि ये खबर जो है पच्चीस तारीख को आ गई थी, लेकिन उसके बाद अगर देखें तो कुछ ज़्यादा शेयर में हलचल अभी दिख नहीं रही है, तो ऑलमोस्ट जो है थोड़ा बहुत इसके अंदर अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं तो इसके अंदर भी एक पॉजिटिविटी जो है देखने को मिल सकती है, लेकिन ज़्यादा इफेक्ट जो है इसको टेक्निकल चार्ट के ऊपर ही पड़ेगा ऐसा मुझे लग रहा है। और यहाँ पर इसके वॉल्यूम का अगर देखें तो वॉल्यूम काफ़ी कम रहा आज, तीन लाख के आसपास की डिलीवरी उठी एनएसई के ऊपर, और बीएसई के ऊपर अगर देखेंगे तो तकरीबन इकहत्तर हज़ार के आसपास की डिलीवरी उठी है, तो तकरीबन तकरीबन साढ़े तीन लाख के आसपास की यहाँ पर डिलीवरी उठी है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो और ये जो है इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज और ये जो फाइव डेज और नाइन डेज का जो मूविंग एवरेज है उसको लगाया है, तो उसकी के आसपास अभी ये काम कर रहा है फिलहाल। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बताना चाहता हूँ, पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था, जिन लोगों को पता है वो स्किप थोड़ा सा कर सकते हैं, जो ये नए व्यूअर्स हैं उनको मैं बताना चाहता हूँ कि आरवीएनएल के बारे में मैंने एक महीने पहले यहाँ पर जो है इसके ऊपर कवरेज शुरू की थी। आप देख सकते हैं जब ये साठ रुपये के करीब था और अब जो है ये एक सौ चार रुपये के ऊपर कल इसने क्लोजिंग दी। कल भी मैंने वीडियो बनाया, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, पूरी फंडामेंटल रिसर्च उसके ऊपर की है। और आज भी अगर हो सकेगा तो वही उसी जो नया इसका एक ऑर्डर भी मिला है तो उसके बारे में भी मैं वीडियो बनाऊंगा। इसके अंदर एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी अभी भी मिल सकती है, काफ़ी ज़्यादा जो है वॉल्यूम इसके अंदर देखने को मिला है और अच्छी खासी डिलीवरी मिल रही हो उठ रही है। और ये एनसीसी का शेयर इसके अंदर भी अगर देखें तो यहाँ पर कई बार मैंने वीडियो बनाए जब ये नाइन्टी थ्री के ऊपर था, इसने भी अगर देखें तो तकरीबन आज एक ही महीने के अंदर अंदर अगर देखें तो एक सौ बीस रुपये के आसपास का एक हाई बनाया। और मैंने यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग भी की, तो जिन्होंने लिया है उनको मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आप चाहें तो थोड़ी सी अगर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है तो यहाँ पर एक्चुअली तो एक सौ बीस के आसपास ही मैंने टारगेट भी बताया था कि वहाँ पर प्रॉफिट बुक अगर करना चाहे तो कर सकते हैं। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए ये कंपनी काफ़ी अच्छी है, लेकिन थोड़ी बहुत इसके अंदर जो है प्रॉफिट बुकिंग अभी देखने को मिली है, तो आगे थोड़ा बहुत जो है इसके अंदर अब कंसोलिडेशन रह सकता है, ज़्यादा करेक्शन पॉसिबल नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत की यहाँ पर बात हो रही है। तो जो, जो नए व्यूअर्स हैं जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया उनको मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा ऐसे ही वीडियोस के लिए जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को और शेयर भी ज़रूर करें, और अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर करें। तो सबसे पहले तो इसका अभी ये पंद्रह मिनट का चार्ट हम देख लेते हैं। तो इसके अंदर अगर देखें तो ये जो परसों यहाँ पर एक पाँच परसेंट का अपर सर्किट था, उसके बाद ये कल का दिन है, यहाँ पर थोड़ा सा एक करेक्शन रहा और उसके बाद कल मैंने बताया था कि इसके अंदर अब जो है ये एक कंसोलिडेशन रह सकता है, बिल्कुल आज वही हुआ और आज कंसोलिडेशन ही रहा। और वॉल्यूम के अंदर भी अगर देखें तो बिल्कुल एक ठंडा वॉल्यूम था इसके अंदर।
और पाँच मिनट के चार्ट के ऊपर भी हम देख लेते हैं कि एकदम यहाँ पर भी अगर देखें तो एक रोलर कोस्टर का जो है एक यहाँ पर ऐसी एक सिनेरियो बना हुआ है, मतलब कि एक पूरा दिन का जो चार्ट है एकदम कंसोलिडेशन में रहा, ज़्यादा नीचे भी नहीं ज़्यादा ऊपर भी नहीं। और ये ऐसा ही जो है चार्ट अदानी टोटल गैस में भी देखने को मिला। फिलहाल ये जो है दोनों ही साथ साथ चल रहे हैं, भाव भी जो है ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन बिजनेस जो है कंपनी जो दोनों ही कंपनी का अलग अलग है, तो वो फंडामेंटल भी जो है आप देखा करें। और अगर हो सकेगा तो इन दोनों का अब ये जो वीकेंड है इसके ऊपर फंडामेंटल एनालिसिस भी हम, हम फिर से करेंगे। प्रीवियस दो वीक पहले भी मैंने बताया था और फिर से जो है नया इसका जो है वीडियो वो भी हम लाएंगे, तो वो भी आप ज़रूर देखना। यहाँ पर अगर देखें तो इसका वीकली चार्ट अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर इसका जो नाइन वीक का मूविंग एवरेज नौ सौ बाईस रुपये है, फाइव वीक का मूविंग एवरेज अभी देखें तो नौ सौ तीन रुपये है। अभी प्राइस जो है इसके बीच में खड़ा है। साथ ही साथ यहाँ पर मैंने एक आशा, एक ये चिंता मैंने जताई थी कि ये हैमर कैंडल बनी थी और ये एक जो है बेरिश कैंडल होती है। जब इसके अंदर एक तेज़ी आई उसके बाद ये करेक्शन आया, ये भी अगर देखें तो एक बेरिश कैंडल ही थी, लेकिन उसके बाद जो है ये एक हैमर कैंडल बनी जो कि एक ग्रीन कैंडल है। उसके बाद अब ये जो कैंडल बन रही है इस वीक की, अभी एक ही ट्रेडिंग सेशन बाकी है, इसको कहते हैं डोजी कैंडल। मतलब कि जहां पर सोमवार को जहां पर ये ओपन हुआ था, अब ये उसी लेवल के आसपास पूरे वीक में ये जो है इसकी जो क्लोजिंग है प्राइस की उसी के आसपास जो है ये क्लोज देने की कोशिश कर रहा है। ऊपर भी गया और नीचे भी आया, लेकिन जो क्लोजिंग रही वो उसी के पास आ सकती है। और कल एक ही ट्रेडिंग सेशन बाकी है, तो कल भी अगर देखें तो ज़्यादा उठापटक इसके अंदर दिख नहीं रही है, इसी लेवल के आसपास जो है बंद होने की एक पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, दस पंद्रह रुपये ऊपर नीचे। तो अगर ये है एक डोजी कैंडल का मतलब ये होता है कि इसके अंदर जो बुल्स होते हैं और बेयर्स होते हैं वो दोनों ही कंफ्यूज है कि माल मतलब कि शेयर का भाव अब ऊपर ले जाए या नीचे ले जाए अगले वीक में। तो ये जो है इसका पूरा वीकली जो एनालिसिस हम करेंगे ये काफ़ी टफ रहेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं बुल्स और बेयर्स दोनों ही कंफ्यूज है, ये कैंडल वही इशारा करती है। और इसके रिजल्ट भी है तो वो भी देखना जो है काफ़ी एक ज़रूरी है, क्योंकि सोमवार को ही इसके रिजल्ट आ जाएंगे। वैसे इसके रिजल्ट जो है थोड़े से अच्छे आने की उम्मीद है, क्योंकि सोलर पैनल के ऊपर सोलर जो सन की लाइट होती है उससे जो है ये लोग बिजली पैदा करते हैं। तो अभी ये समर सीजन है, इसके अंदर जो है अच्छा खासा इसको एक जो है बेनिफिट मिल सकता है। साथ ही साथ बिजली की खपत भी ज़्यादा रहती है, तो थोड़ा बहुत इसका जो है रिजल्ट एक पॉजिटिव आ सकता है। और अब इसका ये वीकली चार्ट है, तो ये इसके अंदर अगर देखें तो इसका जो दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है, ये तो छोटी छोटी मूविंग एवरेज तो हमने देख ली, लेकिन इसके अंदर अब फ्रेश तेज़ी तब आ सकती है, ऐसा मुझे लग रहा है कि जब ये इसको पार करेगा। जैसे कि यहाँ पर इसने एक पार करने की कोशिश की थी, लेकिन ये बड़ा रेजिस्टेंट बन गया है, ज़्यादा दूर नहीं है। अगर ज़्यादा तेज़ी आती है तो दो तीन अपर सर्किट की, एक जोड़ी तीन अपर सर्किट की ज़रूरत है, तब जो है इसको पार करेगा। लेकिन अभी फिलहाल इसके बारे में कुछ भी हम बात नहीं करेंगे, शॉर्ट टर्म की हम बात करेंगे, कल की बात यहाँ पर हो रही है इसलिए। हाँ, अगर रिजल्ट ज़्यादा अच्छा आता है और सब कुछ बढ़िया रहता है तब जो है इसके बारे में जो इसका मोमेंटम है वो जो है पहले ही पता चल जाएगा, क्योंकि तेज़ी आने की जब शुरुआत होगी लेकिन उसके साथ साथ जो यहाँ पर जो ये वॉल्यूम है वो भी बढ़िया रहने चाहिए, तब जो है एक आप ये मानकर चल सकते हैं कि अब इसके अंदर एक बढ़िया मोमेंटम आ सकता है। जैसे कि परसों कल सॉरी परसों इसके अंदर जो तेज़ी आई थी एक मोमेंटम के अंदर एक, तब वॉल्यूम इतना ज़्यादा खास नहीं था, अपर सर्किट लगा, सब कुछ बढ़िया रहा था, लेकिन जो वॉल्यूम चाहिए था दुगना तुगना तीन गुना, उतना वॉल्यूम अभी तक नहीं देखने को मिला है। और क्योंकि इसका रीज़न एक ही है, कुछ नेगेटिविटी तो अभी कुछ ऐसी न्यूज़ आई नहीं है और ना ही चार्ट के ऊपर कुछ ऐसा दिख रहा है, लेकिन सिर्फ यही चीज़ है कि आई थिंक ये कंसोलिडेशन हो रहा है, क्योंकि नीचे का काफ़ी ज़्यादा ऊपर से नीचे आ गया है और नीचे से भी ऊपर काफ़ी ज़्यादा आ गया है। अगर आप परसेंटेज में देखोगे तो ऊपर से नीचे भी अगर देखें तो साठ सत्तर परसेंट के आसपास का जो है करेक्शन रहा। उसके बाद जो नीचे में यहाँ पर इसने एक लो बनाया और उसकी जो तेज़ी आई वो भी तकरीबन तकरीबन फिफ्टी परसेंट से ऊपर आ गई। तो अब जो है थोड़ा बहुत जो कंसोलिडेशन होना यहाँ पर लाजमी भी है। और इसका फिफ्टी जो मंथ का मूविंग एवरेज है वो भी साढ़े नौ सौ रुपये है। तो ये भी अगर कहीं ना कहीं देखें तो रेजिस्टेंट का अभी ये ये भी एक रेजिस्टेंट अभी बना हुआ है, साढ़े नौ सौ से ऊपर भी अभी ये नहीं निकल रहा है, ये भी आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ ये जो ट्रायंगल पैटर्न है ये भी जो है कहीं ना कहीं एक इसके अंदर काम कर रहा है। और इसको मैंने जो यहाँ पर जूम किया है ताकि आपको अच्छे से जो है दिखाई दे। और इसका साथ ही साथ फिफ्टी डेज़ का, फिफ्टी मंथ और फिफ्टी डेज़ दोनों का ये डेली चार्ट है, वो मूविंग एवरेज भी साढ़े नौ सौ के करीब है। और ये मैंने कल भी बताया था, अब भी बता रहा हूँ कि इसके जो है उसको पार करना बहुत ही ज़रूरी है। जब भी ये इसको पार करेगा तो ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहती है कि ये अपने जो प्रीवियस हाई को भी तोड़कर ये ऊपर निकले। लेकिन साथ साथ कंडीशन अप्लाई है कि वॉल्यूम अच्छा रहना चाहिए। जैसा वॉल्यूम यहाँ पर था जब इसके अंदर तेज़ी आ रही थी, ऐसा ही वॉल्यूम जो है यहाँ पर रहना चाहिए। जब तेज़ी आई इसके अंदर तब जो है ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहती है कि ये अपनी जो प्रीवियस हाई बनाया था उसको भी तोड़कर ऊपर ऊपर चला जाए और ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ से बारह सौ तक ये चले जाने की एक कोशिश करे। और अभी इसके कल और परसों की अगर बात करें तो अभी इसका प्राइस नौ सौ सत्रह रुपये है। तो सबसे पहला रेजिस्टेंट की सॉरी सपोर्ट की हम बात कर लेते हैं तो नौ सौ रुपये के करीब करीब ही है इन the round figure number से, और साइकोलॉजिकल एक नंबर भी है यहाँ पर। उसके बाद देखें तो जो है नेक्स्ट सपोर्ट जो है इसका, ये तकरीबन जो यहाँ पर इसने एक लो बनाया था और साथ ही साथ इसने यहाँ पर एक गैप भी छोड़ा है जो कि तकरीबन आठ सौ सत्तर रुपये के करीब है या आठ सौ अस्सी, आठ सौ सत्तर, ये दूसरा सपोर्ट है। और तीसरा सपोर्ट अगर देखें तो अभी फिलहाल अगर आठ सौ पचास का जो जोन है वहाँ पर एक जो है अच्छा खासा सपोर्ट दिख रहा है। ऊपर की तरफ अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो सबसे पहले तो नौ सौ पचास रुपये, क्योंकि यहाँ पर एक फिफ्टी डेज और फिफ्टी मंथ का मूविंग एवरेज है। उससे ऊपर देखें तो नौ सौ अस्सी, उसके ऊपर देखें तो हज़ार रुपये का लेवल है। ये एक से दो दिन की यहाँ पर बात हो रही है। साथ ही साथ ये जो अभी जिस प्राइस के ऊपर ये आज इसने हाई बनाया नौ सौ पच्चीस रुपये का लेवल, वो जो ये इसका ये ट्रायंगल शेप का ऊपरी सिरा है वो भी जो है कहीं ना कहीं रेजिस्टेंट है। और यहाँ पर इसको अगर ये पार करता है कल के दिन तो भी जो है इसके अंदर थोड़ी सी पॉसिबिलिटी बनती है कि प्राइस इसका ऊपर थोड़ा सा निकले। और अब जो है फ्रेंड्स कल के दिन चाहे इसका प्राइस कहीं भी हो, दस पंद्रह रुपये बीस रुपये ऊपर नीचे रह सकता है, थोड़ा सा कंसोलिडेशन भी हो सकता है। और इसके जो रिजल्ट आएंगे उसी के ऊपर जो है नज़र रहेगी, क्योंकि कल का दिन आखिरी है, उसके बाद सोमवार को इसके रिजल्ट है, तो सबका सब जो है डिपेंड उनके ऊपर रहेगा कि इसके रिजल्ट कैसे आ रहे आएंगे। और अभी तो यही लग रहा है कि अभी इसके रिजल्ट जो है अच्छे आएंगे और कितने अच्छे, अब कुछ उसके अंदर पॉजिटिविटी ज़्यादा रहेगी, कुछ सरप्राइज रहेगा, तो जो है वही चीज़ जो है देखने लायक बनती है। और उस मैनेजमेंट की जो है कमेंट्री की आती है वो भी देखने लायक बनती है। तो आज के वीडियो में इतना ही। कल भी मुझे ऐसा ही लग रहा है कि इसके अंदर थोड़ा सा कंसोलिडेशन रह सकता है, क्योंकि सभी अभी जो है राह इसके रिजल्ट के ही देखेंगे। और आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लें। हमारे दूसरे वीडियोस भी जरूर देखें, R B N L, N C C जैसे R C F, R C F के ऊपर भी अगर देखें तो नौ, जब नब्बे रुपये था तब मैंने वीडियो बनाया था, उसके अंदर भी अच्छी खासी जो है एक मूवमेंट देखने को मिली, एक सौ बारह, एक सौ तेरह का एक हाई बनाया था इसने कल। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो सॉरी मैंने रिक्वेस्ट आपको कर ही दी। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर आपको जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मैच्योरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.